हेलो फ्रेंड, जय श्री krishna. आज देखिए हम ये प्यारी सी इजी वे में ब्यूटीफुल डिज़ाइन की ये शॉल बना के लाए हैं और ये माता रानी के लिए मैंने बनाई है। आप चाहे Radha rani के लिए बनाएं या किसी भी विग्रह के लिए बनाएं, बहुत प्यारी बहुत इजी वे में आप इसको बना सकते हो। और आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बेल आइकन का बटन दबाइएगा, जैसे आपको ऐसी न्यू न्यू नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो देखिए आज हम मैंने ये लहंगा डाला था और आज इसकी हम शॉल डालेंगे। तो मैंने ये लहंगा डाला हुआ है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप जाके चेक कर लेना। और बहुत ब्यूटीफुल ये लहंगा बना था। अब इसी की मैचिंग का हम आप चुन्नी को या शॉल को वो बनाएंगे माता रानी के लिए। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम लूप लेंगे और चेन बनाना है हमें। तो जितनी आपको चुन्नी चाहिए या आप शॉल बना रहे हो किसी चीज़ के लिए भी, तो उस हिसाब से आप इसकी लेंथ ले लीजिए। तो हम ऐसे करके पहले चेन बना लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो ऐसे देखिए हमने ये सेवेंटी चेन बना ली है। आपको जित वन चेन लेना है, two and three, three chain लेने के बाद जस्ट बगल में आएंगे, यहाँ पे हमें सेवन बार डबल क्रोशिया बनानी है। One two three four five six seven. Seven बनाने के बाद अब हमें सिंगल क्रोशिया बनाना है। तो वन स्किप करेंगे, टू स्किप करेंगे, थ्री स्किप करेंगे, फोर वाले में हम सिंगल क्रोशिया से ऐसे करके अटैच कर देंगे, ठीक है। फिर लूप लेंगे, फिर one two three four, four वाले में फिर से हम डबल क्रोशिया सेवन टाइम बना लेंगे। One two three four five six and seven. Seven बनाने के बाद अब फिर से हम सिंगल क्रोशिया बनाना है हमें। One two three four, four वाले में ले जाके हमें सिंगल क्रोशिया करनी है। फिर लूप लेंगे, वन टू थ्री फोर और फोर वाले में फिर से हम सेवन टाइम डबल क्रोशिया बना लेंगे। One double crochet, two three Four, five, six, seven. Seven बनाने के बाद फिर हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। One two three and four. Four वाले में जाएंगे और यहाँ पे हमें सिंगल क्रोशिया अटैच कर देनी है। फिर लूप लेंगे, one two three four, four वाले में फिर से हम double crochet six seven time बना लेंगे। सेवन टाइम बनाने के बाद one two three four, four वाले सिंगल क्रोशिया में हम ले जाके यहाँ पे अटैच कर देंगे। अब लूप लेंगे, वन टू थ्री फोर, फिर से डबल क्रोशिया सेवन टाइम बना लेंगे। अब सेवन टाइम बनाने के बाद फिर से one two three four, four में ले जाके हमें ये अटैच करना है सिंगल क्रोशिया से। फिर वन टू थ्री फोर लूप लेंगे, वन टू थ्री फोर, फिर से हम यहाँ पे सेवन टाइम डबल क्रोशिया बना लेनी है। अब सेवन टाइम बनाने के बाद लूप लेंगे, one two three four, four में फिर से हम सिंगल क्रोशिया कर लेंगे। फिर लूप लेंगे, वन टू थ्री फोर, फोर में ले जाके हम फिर से डबल क्रोशिया सेवन टाइम बना लेंगे।
अब one two three four, four में ले जाके हम यहाँ पे इसको अटैच कर देंगे सिंगल क्रोशिया से। अब हम थ्रेड को कट कर लेंगे और फिर से हमें फ्रंट फ्रंट में बनाना है, हम बैक में नहीं करेंगे। ये देखिए हमारा कुछ इस तरह से ये आएगा और हमें ये यहीं से कट करके यहाँ पे हम नॉट लगा लेंगे और बाद में हम यहाँ पे सेव कर लेंगे। अब हमें फिर से स्टार्ट करना है, लूप लेंगे और हम ये जो हमने थ्री चेन बनाई थी यहीं पे हमें सिंगल क्रोशिया ऐसे लूप लेंगे। तो अब यहाँ पे हमें पफ बनाना है, ठीक है। तो हम लूप लेंगे और यहाँ पे हम पफ बनाएंगे, one time, two time and three time. Three time puff बनाने के बाद वन चेन लेंगे, टू चेन लेंगे और वन टू थ्री, थर्ड वाली चेन में ले जाके हम सिंगल क्रोशिया करेंगे। इस तरह से सिंगल क्रोशिया कर ली। अब फिर से हम लूप लेंगे, वन चेन लेंगे, टू चेन लेंगे और थ्री चेन लेंगे। अब यहाँ मिड में आना है, देखिए जहाँ हमने अटैच किया सिंगल क्रोशिया, मिड में आना है और यहाँ पे अब हमें पफ बनाना है। वन टू थ्री, थ्री बनाने के बाद एक साथ निकाल देना है और वन चेन लेना है, फिर से इसमें पफ बनाना है, वन टू एंड थ्री और एक साथ निकाल देना है। तो इस तरह से ये पफ बनेगा। फिर one two three, one two three, यहाँ पे हम ले जाके अटैच कर देंगे।
अब यहाँ से हमें फिर से चेन लेनी है, तो हम इसमें थ्री चेन लेंगे और थ्री चेन लेने के बाद हमें यहाँ मिड में आना है जहाँ हमने ज्वाइन किया था, यहाँ पे अब हमें पफ बनाना है। तो हमें थ्री टाइम ऊपर से और नीचे से लूप लेना है, टू एंड थ्री। थ्री लेने के बाद हमें एक साथ निकाल के यहाँ पे ऐसे ज्वाइन कर देना है, तो मेरा एक पफ कंप्लीट होगा। और फिर हम इसमें चेन बनाएंगे, तो वन चेन बनाएंगे और फिर से हम इसमें पफ बना लेंगे। तो लूप लेंगे और फिर इसी होल में जाएंगे और यहाँ पे हमें फिर से टू थ्री टाइम हम पफ के लिए करेंगे, तो और लूप लेंगे ऐसे थ्री टाइम और लेने के बाद एक साथ निकालना है और ज्वाइन कर देना है। फिर वन चेन लेना है, टू चेन लेना है, थ्री चेन लेना है, फिर मिड में लाना है और यहाँ पे अब हमें इसको सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन करना है, ठीक है। फिर वन चेन लेंगे, टू चेन लेंगे, थ्री चेन लेंगे। थ्री चेन लेने के बाद फिर से मिड में आएंगे और यहाँ पे हमें पफ बना लेना है।
तो हम ऐसे करके देखिए लंबा लंबा लूप लेना है हमें ऊपर से और नीचे से। तो हम ऐसे ऊपर से और नीचे से पफ लेंगे और उसको हमें ऐसे करके लूप लेने के बाद सॉरी और हमें ऐसे ज्वाइन करके सिंगल कर लेना है। तो इस तरह से ये देखिए पफ कंप्लीट हो रहा है। फिर वन चेन लेंगे और वन चेन लेने के बाद फिर उसी चेन में जा कर के हमें पफ बनाना है। तो हम ये देखिए ऐसे करके ऊपर से और नीचे से लूप लेने के बाद हमें फिर लूप लेके ऐसे निकालना है और उसको ज्वाइन कर देना है। तो ये मेरा पफ कंप्लीट हुआ। फिर हम इसमें चेन लेंगे तो हमें वन चेन लेना है, टू चेन लेना है एंड थ्री चेन लेना है और फिर मिड में ले जा कर के हमें यहाँ पे इसको सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन करना है। तो इस तरह से हमें कंप्लीट करना है। फिर देखिए हम one two three three chain लेंगे, फिर मिड में आएंगे और यहाँ पे पफ बनाएंगे। तो हमें आ, अब देखिए यहाँ से हम मिड में आएंगे और यहाँ पे हमें लंबे लंबे लूप लेने हैं और पफ बनाना है। तो हम ऐसे करके लूप लेंगे, टू ऊपर से और नीचे से थ्री, और लेने के बाद हमें एक साथ निकालना है और यहाँ पे ज्वाइन करना है। फिर वन चेन लेना है, फिर इसी होल में जा कर के फिर से हमें थ्री टाइम लूप लेना है ऊपर से नीचे से और फिर इसको ज्वाइन करना है। इस तरह से हम ये रो कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। अब देखिए लास्ट में आ गए। लास्ट में हम इसको फिर से यहाँ पे हमें लास्ट में जैसे हमने स्टार्टिंग में बनाया था पफ, वैसे हमें सिंगल सिंगल पफ बनाना है। तो यहाँ पे हम सिंगल पफ बनाएंगे क्योंकि ये लास्ट में है, आखिरी में। तो हम सिंगल थ्री टाइम ऐसे लूप लेंगे और एक साथ ज्वाइन करके इसको हम ज्वाइन कर देंगे। अब हमें थ्रेड को कट कर लेना है, तो हम पहले कट कर लेते हैं थ्रेड को। तो हमें लूप ऐसे उठा करके और हमें कट लगा करके इसको नॉट लगा के सेव कर लेना है और बाद में हम इसको पीछे ले जा कर के सेव कर लेंगे। तो अब देखिए हमें दूसरा थ्रेड ऐड करना है, तो ये हमने कट नॉट लगा दिया है। अब इसको बाद में ऐसे करके नॉट लगा के सेव कर लेंगे।
तो देखिए अब हम इसमें येलो ऐड कर रहे हैं और येलो से अब हम स्टार्ट करेंगे। तो जो फर्स्ट वाली लाइन थी सेम प्रोसेस से हमें स्टार्ट करना है। तो यहाँ पे हम पहले इसको ज्वाइन कर देंगे और ज्वाइन करने के बाद अब इसमें हमें थ्री पहले हम
डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो थ्री चेन बना करने के बाद इसमें थ्री डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये हम जैसे हमने सेवन जो डबल क्रोशिया बना रहे थे तो ये हाफ हम इसमें बनाएंगे साइड साइड में। तो ये हम थ्री डबल क्रोशिया हमने बना ली। अब हमें यहाँ से वन चेन लेना है, टू चेन लेना है, थ्री चेन लेना है और फिर हमें यहाँ पे जो हमने ये सेवन हमने क्रोशिया बनाई है इसी में ले जा कर के हमें सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन करना है। तो इस तरह से ज्वाइन करने के बाद अब फिर से वन चेन लेंगे, टू चेन लेंगे, थ्री चेन लेंगे और अब हमें मिड में यहाँ आएंगे और यहाँ पे अब हमें सेवन टाइम डबल क्रोशिया बनानी है। तो हम इसमें सेवन टाइम डबल क्रोशिया बना लेते हैं। Two, three, four, five, six and seven. Seven time बनाने के बाद अब हमें फिर से चेन बनाना है। तो जैसे हम चेन बना रहे थे, अब one chain, two chain and three chain. Three chain बनाने के बाद अब मिड में आएंगे और यहाँ पे हम इसको ज्वाइन करेंगे। अब देखिए फिर से हमें यहाँ मिड में आना है तो वन चेन लेना है, टू चेन लेना है, थ्री चेन लेना है। मिड में फिर से हम सेवन टाइम डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो जो हम आ, कहते हैं डबल क्रोशिया बनाए थे उसके अपोजिट अपोजिट हमें डिज़ाइन बनानी है। जहाँ हमने सेवन डबल क्रोशिया बनाई है उसके अपोजिट हमें फिर वो बनाना रहेगा। तो ऐसे देखिए सेवन टाइम डबल क्रोशिया बनाई और मिड में ले जा कर के सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन करना है। अब देखिए हम वन चेन लेंगे, टू चेन लेंगे, थ्री चेन लेंगे और थ्री चेन लेने के बाद फिर मिड में हम यहाँ पे ज्वाइन कर देंगे। बहुत इजी वे में आप ऐसी शॉल बना सकते हो, आप अपने लिए भी बना सकते हो। बहुत इजी वे में मैं डिज़ाइन बता रही हूँ। तो देखिए फिर से one, two and three, three chain लेने के बाद अब हमें ये पफ के ऊपर डबल क्रोशिया सेवन टाइम बनानी है।
One two and three. Three लेने के बाद अब मिड में ले जाके सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन कर देंगे। तो इस तरह से हम ये रो कंप्लीट कर लेते हैं। लास्ट में आएंगे फिर आपको बताएंगे। अब देखिए लास्ट में आ गए हैं, तो यहाँ पे फिर से हमें सेवन टाइम डबल क्रोशिया बनानी है। तो हम यहाँ पे सेवन टाइम पफ के ऊपर हमें seven time double crochet complete करनी है। तो हम इस तरह से कंप्लीट कर लेते हैं। Three four five six and seven. Seven time बनाने के बाद अब यहाँ पे हम वन चेन लेंगे, टू चेन लेंगे और यहाँ पे ले जाके सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन करेंगे। अब लास्ट में आएंगे, वन चेन लेंगे, टू चेन लेंगे। अब यहाँ पे लास्ट में हमें फिर से थ्री टाइम डबल क्रोशिया बनानी है। तो वन टाइम पफ के ऊपर जो सिंगल पफ बनाया था उसी के ऊपर हमें थ्री टाइम डबल क्रोशिया बनानी है, जैसे स्टार्टिंग में हमने येलो में बनाया था। तो इस तरह से बनाने के बाद अब हमें वर्क को टर्न करना है। तो हाफ बनाना है, सेवन है तो आप फोर भी बना सकते हो, थ्री भी बना सकते हो। मैंने इसमें फोर बनाया है, तो आप कुछ भी बना सकते हो। तो इस तरह से अब यहाँ पे नॉट लगा देंगे और नॉट लगाने के बाद अब हम फिर से स्टार्ट करेंगे स्टार्टिंग से। तो ये देखिए हमें इसको फ्रंट ही फ्रंट में बनाना है, बैक नहीं करना है। अब यहाँ से फिर से हम येलो ऐड करेंगे। अब यहाँ पे देखिए जहाँ हमने डबल क्रोशिया बनाई है यहाँ पे पहले हमें येलो थ्रेड को ज्वाइन करना है और ज्वाइन करने के बाद अब यहाँ पे लंबा लंबा हमें पफ के लिए थ्री टाइम लूप लेना है ऊपर से और नीचे से। तो हम ये थ्री टाइम ले लेंगे और फिर एक साथ निकालने के बाद इसको हमें ज्वाइन करना है। फिर से देखिए हम यहाँ से लूप लेंगे, लूप लेके हमें थ्री टाइम लूप लेना है ऊपर से और नीचे से, और लेने के बाद हमें एक साथ निकालना है, ज्वाइन करना है, फिर टू चेन लेना है। पहले हमें यहाँ पे सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन करना है। अब हम मिड में आएंगे तो वन चेन लेंगे, टू चेन लेंगे और यहाँ मिड में आएंगे क्योंकि पास में है। अब यहाँ पे अब हमें देखिए हमें फिर से पफ बनाना है, तो हम पफ बनाएंगे। पफ स्टार्टिंग में अगर बनाया है तो पफ बनाएंगे। तो हम ऐसे यहाँ पे थ्री टाइम लूप लेकर के वन पफ बनाया, वन चेन लिया, फिर इसी में पफ बना लेंगे। तो ऐसे लूप लेंगे और यहाँ पे हम पफ बना लेंगे। तो ये हमने दो टाइम टू टाइम पफ बना लिया, वन टू, टू चेन लेने के बाद मिड में ला करके हम इसको ज्वाइन करेंगे। तो इस तरह से ये ज्वाइन कर लिया हमने। सेकंड वाली रो में थ्री थ्री टाइम लिया है, लेकिन इसमें ढीला लग रहा था तो मैंने टू टाइम लिया। अब हम फिर टू टाइम लेंगे और यहाँ मिड में आकर के फिर से हमें पफ बनाना है।
तो हम फिर से थ्री टाइम ऊपर से और नीचे से लूप लेने के बाद यहाँ पे पफ बना लेंगे। फिर वन चेन लेंगे और मिड में आएंगे, यहाँ फिर से हम लूप लेंगे ऊपर से और नीचे से और पफ बना लेंगे और इसको इस तरह से ज्वाइन कर देंगे। और देखिए इस तरह से हमें ज्वाइन करना है। फिर यहीं से हमें चेन लेनी है, तो हम टू चेन लेने के बाद फिर से हम मिड में जाएंगे और सिंगल क्रोशिया बना लेंगे डबल क्रोशिया के ऊपर। तो इस तरह से हमें ये रो कंप्लीट करना है। फिर से देखिए वन टू टू चेन लेने के बाद मिड में आएंगे, यहाँ पे अब हमें पफ बनाने हैं लंबे लंबे लूप लेकर के थ्री टाइम थ्री टाइम लूप लेंगे और ऐसे करके पफ बना देंगे, ज्वाइन कर देंगे, वन चेन लेंगे, फिर मिड में आएंगे और यहाँ पे ऊपर से और नीचे से लूप लेकर के फिर से पफ बनाएंगे। तो ये मेरे पफ बन गए। और अब देखिए हम फिर से चेन लेंगे, वन टू और टू चेन लेने के बाद यहाँ ज्वाइन कर लेंगे। तो इस तरह से हम पहले कंप्लीट करते हैं, लास्ट में आएंगे फिर आपको बताएंगे। देखिए लास्ट में आ गए तो हमें वन चेन लेना है, तो हम एक स्किप करेंगे और वन चेन लेने के क्योंकि हमारा बिल्कुल चेस्ट बगल में है। और यहाँ पे अब हमें पफ बना लेना है लास्ट में, तो वन पफ हमें लास्ट में बनाना है। तो जो हमने फोर डबल क्रोशिया बनाई है उसी के ऊपर हमें पफ बनाना है। तो इस तरह से हमें ये रो कंप्लीट करना है। तो हमें वन पफ बना लेंगे। अब थ्रेड को कट कर लेंगे। तो देखिए हम इसमें अब ग्रीन ऐड करेंगे। तो लहंगे में जैसे हमने येलो लगा, रेड के बाद येलो लगाया है, फिर ग्रीन लगाया है, तो ऐसे ही प्रोसेस से हमें लगाना है। आप कोई भी कलर अगर लगा रहे हो तो कॉम्बिनेशन बिल्कुल रखिएगा इस तरह से, तो आपकी ड्रेस और चुन्नी का मैच हो जाएगा और सुंदर लगेगी। क्योंकि डिज़ाइन में फ़र्क है, थोड़ा थोड़ा बहुत फ़र्क है, तो इसलिए मैचिंग का रहेगा तो ड्रेस सेम सेम लगेगी। तो अब देखिए हमें इसमें अटैच करने के बाद यहाँ पे हमें डबल क्रोशिया बनानी है, तो हम इसमें डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो देखिए साइड में हम ये थ्री टाइम डबल क्रोशिया बना रहे हैं। फिर अब देखिए हमें इसमें वन चेन लेना है, टू टू चेन लेने के बाद अब मिड में आएंगे जो हमने पफ बनाया है, इसमें हमें डबल क्रोशिया बनानी है। तो हम इसमें double crochet seven seven time बना लेंगे।
तो अब देखिए यहाँ पे हमें मिड में ज्वाइन करना है, तो हम वन और टू चेन लेंगे। टू चेन लेने के बाद यहाँ पे ले जा कर के देखिए मिड है, डबल क्रोशिया जो हमने सेवन टाइम बनाई वहाँ पे ले जाके इसको ज्वाइन कर देंगे सिंगल क्रोशिया से। तो हमने जैसे रेड और येलो का लाइन बनाई है, सेम प्रोसेस से हमें ग्रीन के बनाना है। ऐसी लाइन कंप्लीट कर लेनी है, तो हम कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं।
तो देखिए इस तरह से हमने इसको कंप्लीट कर लिया है और इसमें थोड़ी थोड़ी दूर में स्टोन लगा दिया है। तो जैसे ड्रेस में कॉम्बिनेशन था, लाइनिंग थी रेड येलो ग्रीन, फिर येलो ग्रीन येलो, फिर रेड। तो इस तरह से हमने इसको शॉल को भी कंप्लीट किया है। जैसे आप देख रहे हो बहुत प्यारी और बहुत ब्यूटीफुल इसकी डिज़ाइन लग रही है और बहुत सुंदर लग रही है। आप ज़रूर बताइएगा आपको ये कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। बेल आइकन का बटन दबाइएगा जिससे आपको ऐसी न्यू न्यू नोटिफिकेशन मिलती रहे। जय श्री krishna.